हेलो तो यहाँ पर ब्रेकिंग news की बड़ी खबर है कि चीनी एप्लीकेशन को भारत सरकार ने बैन कर दिया है। जी हाँ, चीनी एप्लीकेशन की उन सात एप्लीकेशन को भारत सरकार ने बैन कर दिया है। चीन के खिलाफ भारत सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए उन सात चीनी एप्लीकेशन पर बैन लगा दिया और इसमें फेमस एप्लीकेशन टिकटॉक और हेलो भी शामिल है। सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी कि मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने सेक्शन उनसत्तर ए के तहत इन उनपचास एप्लीकेशन को भारत में बैन कर दिया है। मंत्रालय ने एक नोटिस जारी करके बताया कि उनसाठ चीनी एप्लीकेशन उन गतिविधियों में लगे हुए थे जो भारत की संप्रभुता और अखंडता, भारत की रक्षा, राज्य की सुरक्षा और सार्वजनिक व्यवस्था के लिए बहुत ही बड़ा खतरा है। ऐसे में सरकार ने इन एप्लीकेशन पर प्रतिबंध लगाने का फैसला कर दिया है। आपको बता दें कि बीते कुछ वर्षों में भारत स्मार्टफोन और ऐप्स के लिए दुनिया के सबसे बड़े बाजारों में से एक बनकर उभरा है। ऐसे में उन साठ पॉपुलर चीनी एप्लीकेशन को भारत में बैन करना चीन के खिलाफ एक बहुत ही बड़ी कार्रवाई बताई जा रही है। चीनी एप्लीकेशन पर भारतीय के डेटा चुराने और इसे चीनी सर्वर पर भेजने के आरोप पहले से ही लगते आ रहे हैं। मंत्रालय का कहना है कि बीते कुछ दिनों में सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय को विभिन्न स्रोतों से कई शिकायतें मिली है, जिनमें से कहा गया है कि एंड्रॉयड और आईओएस पर उपलब्ध ये चीनी एप्लीकेशन बिना यूजर की जानकारी उनका डेटा चुराती है और इतना ही नहीं बल्कि उन डेटा का मिसयूज करती है। तो अगर आपके पास ये एप्लीकेशन अभी अपने स्मार्टफोन में है तो इसे तुरंत ही डिलीट कर दीजिए। जी हाँ, अनइंस्टॉल कर दीजिए। मंत्रालय का कहना है कि 130 करोड़ भारतीयों के डेटा पर खतरा मंडरा रहा था, जो कि गंभीर चिंता का विषय है। नोटिस में बताया गया कि भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र और गृह मंत्रालय ने भी इन एप्लीकेशन को बैन करने की सिफारिश भेजी है। इसके अलावा देश के नागरिकों और जनप्रतिनिधियों से भी इन एप्लीकेशन के खिलाफ में शिकायत मिली थी। सरकार ने जिन एप्लीकेशन को बैन कर दिया है उन एप्लीकेशन की लिस्ट यहां पर आपको दी गई है। अगर आपकी स्मार्टफोन में अभी भी ये एप्लीकेशन मौजूद है तो तुरंत ही उन्हें अनइंस्टॉल कर दे। और अगर आप भी भारत सरकार के साथ देश के 130 करोड़ लोगों के साथ खड़े हो और चीन का बहिष्कार करते हो तो भारत सरकार का समर्थन करने के लिए नीचे जय हिंद वंदे मातरम जरूर लिखे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें।